फाइनली दोस्तों, आज आपके सामने है न्यूली लॉन्च हीरो की Super Splendor Xtec, जो कि अब एक्स्ट्रा स्मार्ट फीचर्स के साथ कंपनी ने इसको लॉन्च कर दिया है। आप इसका ब्लेजिंग रेड कलर देख रहे हैं, इसमें क्या क्या बदलाव हुए हैं, माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीड कितने तक जाती है और प्राइस बढ़ने के बाद अब इस बाइक के ड्रम और डिस्क वेरिएंट की ऑन रोड कीमत कितनी हो चुकी है, सारी जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले बड़े अपडेट की बात करें तो ये जो टोटल न्यू बाइक आप देख रहे हैं, इसमें बहुत सारे मोटे मोटे चेंजेस हो चुके हैं, बहुत सारे कॉस्मेटिक चेंजेस हुए हैं। सबसे बड़े और सबसे पहले अपडेट की बात करें तो जो फ्रंट हेडलाइट है वो कम्प्लीटली चेंज हो चुकी है। सेंटर में आपको हाई इंटेंसिटी एलईडी डीआरएल मिल जाती है और ऊपर में और नीचे में स्प्लिट एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है। पहले ओल्ड वाले इस मॉडल में सिर्फ आपको हेलोजन हेडलाइट का ही सेटअप मिलता था। अब इस बाइक को ज़्यादा प्रीमियम बनाने के लिए यहाँ पर थोड़ा सा क्रोम का ट्रीटमेंट, हीरो का थ्री डी में लोगो, नया वाइजर मिलता है, जो इंडिकेटर है वो भी आपको हेलोजन में थोड़े से फ्लेक्सिबल मिल जाते हैं। देखा जाए तो जो पूरा हेडलाइट का सेटअप है वो चेंज हो चुका है। आगे वाला अगर आप मडगार्ड देखेंगे तो ये भी थोड़ा सा चेंज है, बाकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। 240 mm की डिस्क मिलती है जिसमें आपको बाइब्रे कंपनी के कैलिपर मिलते हैं जो काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। और आगे में अस्सी सौ अठारह का ट्यूबलेस टायर और एलॉय के ऊपर में रेड और वाइट कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं। ग्रे कलर में अब आपको इसका एलॉय मिल जाता है जो कि थोड़ा सा चेंजेस इसमें किए गए हैं। और पीछे की तरफ चलते हैं तो पीछे में five step adjustable hydraulic shock absorber वाला सस्पेंशन मिलता है और यहाँ पर आपको मिलता है ब्रेक ऑयल का डब्बा। इसमें आपको पूरा का पूरा आईबीएस सिस्टम मिलता है, कॉम्बी ब्रेकिंग का सेटअप मिलता है और नब्बे नब्बे अठारह का अब इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। 130 मिलीमीटर की ड्रम ब्रेक मिलती है। और ये जो एग्जॉस्ट आप देख रहे हैं, ये जो साइलेंसर आप देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा डिजाइन के हिसाब से और मफलर गार्ड के हिसाब से चेंज हो चुका है। पहले ही आपको थोड़ा सा अलग डिजाइन में थोड़ा सा बल्कि और हैवी मिलता था, अब ये डिजाइन में चेंज हो चुका है जो कि इसका तीसरा बदलाव है। और इसके जो ब्रेक पैड हैं वो आपको नॉर्मल मिलते हैं और यहाँ पर कैटालिटिक कन्वर्टर दिया गया है और इसमें आपको ऑक्सीजन सेंसर भी मिल जाता है। हीरो की ब्रांडिंग दी गई है, किक और सेल्फ दोनों ही चीज़ें इसमें आपको मिल जाती हैं। Programmed FI fuel injection system मिल जाता है, आई थ्री एस टेक्नोलॉजी मिल जाती है और इसका जो इंजन है वो एयर कूल्ड है। इसमें एक सौ अस्सी एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। इसमें one twenty four point seven C C का air cooled four stroke B S six F I engine दिया है जो ten point seven B H P की पावर देता है सात हज़ार पाँच सौ आर पी एम पर और ten point six N M का टॉर्क पैदा करता है छः हज़ार आर पी एम पर। माइलेज की बात करें तो पैंसठ से सत्तर का माइलेज इसमें आपको मिल जाता है मोटा मोटी। और ये बाइक की टॉप स्पीड जाती है 105 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास। इंजन इसका काफ़ी ज़्यादा शांत है, रिलायबल है, जो कि लंबे समय तक चलता है और रिफाइन भी है। अगर आप इस बाइक के पेट्रोल टैंक के ऊपर में देखेंगे तो सुपर स्प्लेंडर का थ्री डी क्रोम में यहाँ पर आपको लोगो दिया गया है जो कि नया अपडेट है और नीचे में एक्सटेक का स्टिकर दिया गया है, जैसा कि ये Xtec series वाली बाइक है। ऊपर में आपको ग्रे कलर और व्हाइट कलर के नए शानदार ग्राफिक्स मिल जाते हैं। इस कलर का नाम है ब्लेजिंग रेड, जो कि कंपनी इसको बोलती है। जो पैनल वगैरह है इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। यहाँ पर हीरो की ब्रांडिंग मिल जाती है। अब इसकी सीट कंफर्ट की बात करें तो इसकी जो सीट है वो काफ़ी लंबी चौड़ी और काफ़ी कंफर्टेबल मिल जाती है। सीट के अंदर की जो कुशन है देखा जाए तो 125 सीसी में इतनी सॉफ्ट किसी में नहीं मिलती है। 793 mm की सीट हाइट मिलती है। अगर आप इसकी पेट्रोल टंकी के ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पर E20 का स्टिकर लगा हुआ है बाकायदा। अब ये जो बाइक है वो O B D two B S six phase two का अपडेट आप देख रहे हैं, जो 20% एथेनॉल और 80% पेट्रोल से चलेगी। 12 लीटर का टैंक है। सबसे पहले एग्जॉस्ट के साउंड को सुना देता हूं क्योंकि नया साइलेंसर है। तो आपको नए साइलेंसर की आवाज़ कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसमें आपको मिलता है फुल डिजिटल स्पीडोमीटर का सेटअप। ये जो मीटर है वो आपको स्प्लेंडर प्लस एक्सटेक में दिया जाता है। नीचे में low fuel, gear neutral indicator, I three S check engine की लाइट और हेडलाइट, और यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर और यहाँ पर साइड स्टैंड, यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है। नीचे में दिया गया है ओडोमीटर, ट्रिप मीटर, यहाँ पर किलोमीटर की सारी जानकारी देख पाएंगे। नीचे में दिया है रियल माइलेज इंडिकेटर, ऊपर में दिया है फ्यूल गेज। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है। इसमें S M S alert, call alert, miss call alert और आप अपने फ़ोन की बैटरी का लेवल भी देख पाएंगे। साथ में सर्विस ड्यू रिमाइंडर मिल जाता है, कब सर्विस करानी है। और इससे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको यूएसबी मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट मिल जाता है। बाइक को चलाते समय मोबाइल को भी चार्ज कर पाएंगे। नई डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि इसका एक नया अपडेट आप देख सकते हैं दोस्तों। हैंडल बार आपको क्रोम में मिलती है, जो कि थोड़ी सी ऊपर की तरफ उठी हुई है। चाबी यहाँ पर आपको नॉर्मल मिलती है हीरो की ब्रांडिंग के साथ। अब इसके मिरर की बात करें तो गोल यहाँ पर आपको मिरर मिलते हैं। यहाँ पर आपको पासिंग का बटन मिलता है जो स्प्लेंडर प्लस में नहीं दिया जाता है। अपर डिपर इंडिकेटर और हॉर्न, जो क्लच है वो भी काफ़ी लाइट दी गई है। फ्यूल सेविंग के लिए इसमें आपको आई थ्री एस टेक्नोलॉजी मिल जाती है। साथ में आपको बैंक एंगल सेंसर भी मिलता है। रियर पोर्शन की बात करें तो पीछे में single piece grab handle Hero की ब्रांडिंग मिलती है। जो टेल लाइट है वो आपको वही पुराने लुक वाली हेलोजन में दी गई है, जैसा कि लेटेस्ट मॉडल है। तो आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट को भी देख सकते हैं। साइड में चलते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड, जो कि लेडी पिलियन की सेफ्टी के लिए काफ़ी ज़रूरी है लगाना। और जो एडजस्टेबल फुटपैक्स हैं वो रबड़ के मिलते हैं विद मेटल के साथ। और चैन सेट कवर आपको मिल जाता है इसका प्लास्टिक बॉडी के साथ। गियर की बात कर लेते हैं तो इसका जो गियर बॉक्स है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, जैसा कि मैंने इस बाइक को चलाया है ऑलरेडी। और इसमें 5 स्पीड गियर बॉक्स मिलता है, साइड स्टैंड इंजन कट ऑफ सेंसर, इसमें आपको एफ आई सिस्टम मिलता है। तो कम से कम इस बाइक में आपको 1.5 से 2 लीटर पेट्रोल आपको रिजर्व करके रखना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में बाइक में मिसिंग की दिक्कत आ सकती है। तो प्राइस की बात करें तो सुपर स्प्लेंडर डिस्क ब्रेक में एक्स शोरूम कीमत है अट्ठासी हज़ार चार सौ अठारह रुपये और ड्रम ब्रेक में एक्स शोरूम कीमत है चौरासी हज़ार चार सौ अठारह रुपये और डिस्क ब्रेक में ऑन रोड कीमत है एक लाख सात हज़ार रुपये और ड्रम ब्रेक में इस बाइक की ऑन रोड कीमत है एक लाख दो हज़ार रुपये, जो मैंने आपको बताई है S M S G Hero showroom वीआईपी रोड कोलकाता शोरूम की। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।